तो फ्रेंड्स, आज मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ Dimensity 7200 versus Dimensity 8020। देखते हैं कि कौन सा प्रोसेसर होता है बेटर। लास्ट टाइम आपने जब कंपैरिजन देखा था 7050 का वर्सेस 7200 का, तो वहाँ पे रिजल्ट कुछ और थे और आज का रिजल्ट जो है ये भी काफ़ी अलग होने वाला है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि और भी Dimensity 7200 का वीडियो आने वाला है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो के यहाँ पे स्टार्ट की जाए तो अनाउंस डेट की बात करें तो 7200 फरवरी 2023 में अनाउंस किया गया था, 8020 अप्रैल 2023 में अनाउंस किया गया था। क्लास की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर मिड रेंज में दिए गए हैं एंड यहाँ पे मॉडल नंबर दोनों का ही अलग अलग होगा, डेफिनेटली सी बात है। 7200 का है M T sixty eight eighty six and T D P की बात किया तो 7200 8 watt base processor है, वहीं 8020 एक 4 what base processor है। अब बात करते हैं आर्किटेक्चर की। दोनों प्रोसेसर यहाँ पे ऑक्टा कोर दिए गए हैं। 7200 में 2 कोर 2.8 कॉर्टेक्स A715 मिलेगा, बाकी 6 कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ का कॉर्टेक्स A510 देखने को मिलता है। वहीं पे जो 8020 इसमें 4 कोर 2.6 कॉर्टेक्स A78 मिलेगा, 4 कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ का कॉर्टेक्स A55 मिलेगा। तो यहाँ पे भी वही मैं बोलना चाहूँगा जैसा लास्ट 7050 में मैंने बोला था कि कॉर्टेक्स A78 काफ़ी पावरफुल है एंड A715 भी काफ़ी पावरफुल है। इसका आपको आइडिया लगाने के लिए आपको Antutu benchmark, Geekbenchmark ये सब देखना पड़ेगा, प्लस गेमिंग ग्राफिक्स का भी आपको देखना पड़ेगा जो कि जीपी पे डिपेंड करता है। लेकिन अभी बोला जाए तो जो A715 है थोड़ा पावरफुल है, प्लस इसके पास आपको 8 वॉट की TDP देखने को मिलेगी, तो Dimensity 7200 थोड़ा पावरफुल बन जाएगा 8020 के कंपेरिजन में अभी के लिए। फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो जो Dimensity 7200 है 2800 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आएगा एंड 8020 2600 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड पे क्लॉक आता है। फैब्रिकेशन की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर में फैब्रिकेशन आपको काफ़ी अलग देखने को मिलता है क्योंकि जितना जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होगा उतना बेटर होता है। तो जो Dimensity 7200 एक 4 नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी के साथ है एंड 8020 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, तो बेटर परफॉर्मेंस आपको 7200 मिलने वाली है, बैटरी हो या फिर परफॉर्मेंस। एंड यहाँ पे बात करते हैं ग्राफिक्स की, तो ग्राफिक्स में जो Dimensity 7200 इसमें मिलेगा Mali G610 MC4, architecture का वॉलहॉल 2 है। 80 में मिलेगा आपको Mali G77 MC9, इसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल है। माली G77 काफ़ी पावरफुल GPU है, इसका थ्री डी मार्क स्कोर मुझे लगता है बेटर आने वाला है, तो थ्री डी मार्क को देख के जाइएगा। एंड अब बात की जाए इसकी फ्रीक्वेंसी की, जीपीयू फ्रीक्वेंसी में जो Dimensity 7200 है स्कोर करेगा 1130 मेगाहर्ट्ज़, स्कोर नहीं है ये मेगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड है ये। एंड 8020 850 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है। फ्लोटिंग पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पे जो 7200 1000 प्लस ईजिली क्रॉस कर जाना चाहिए, वहीं 8020 ये भी 1000 अप्रॉक्स ही आता है।
बात करें मेमोरी टाइप की, तो मेमोरी टाइप सपोर्ट में जो डायमेंसिटी सपोर्ट करेगा सेवन वाला version L P D D R five three thousand two hundred megahertz की स्पीड के साथ होगा। वहीं eight zero two zero L P D D R four X support करता है, इसकी रैम फ्रिक्वेंसी भी कम है two thousand one hundred and thirty three megahertz. अगर ये L P D D R five होता थोड़ी परफॉर्मेंस बढ़ती, लेकिन यहाँ पे L P D D R four X दिया गया है तो परफॉर्मेंस ड्रॉप होगी एंड फ्रिक्वेंसी भी थोड़ी सी कम है तो परफॉर्मेंस थोड़ी सी और कम हो जाएगी। अब बात करें स्टोरेज टाइप की, तो स्टोरेज टाइप में जो Dimensity U F S three point one support करेगा एंड ये वाला भी U F S three point one ही सपोर्ट करता है। गेमिंग ग्राफिक्स की बात करते हैं तो गेमिंग ग्राफिक्स में देखिए दोनों का डेटा एकदम सिमिलर आने वाला है। Seven two double zero Vivo V twenty seven से मैंने लिया है इसका डेटा एंड डायमेंसिटी का डेटा मैंने लिया मोटोरोला एज फोर्टी से। पबजी मोबाइल की बात करें तो दोनों sixty H D R ultra support करेंगे। कॉल ऑफ ड्यूटी में भी दोनों सिक्सटी वेरी हाई के साथ वेरी हाई ही सपोर्ट करते हैं। तो ये दोनों में आपको जो गेमिंग ग्राफिक्स है सही देखने को मिलेगा एंड गेमिंग का एक्सपीरियंस भी अच्छा देखने को मिलता है दोनों ही प्रोसेसर के साथ। अब बात की जाए यहाँ पे वीडियो कैप्चर की, तो वीडियो कैप्चर का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। Eight zero two zero four K at sixty F S support करेगा, जबकि seven two double zero thirty F S का ही सपोर्ट करता है फोर के। एंड प्लेबैक भी इसे सेम देखने को मिलेगा। डिस्प्ले का थोड़ा डिफरेंस है, seven two double zero one thousand nine hundred twenty into one thousand two hundred pixels का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है, eight zero two zero two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels का। एन पी यू दोनों के पास अवेलेबल है। यहाँ पे सेवन टू डबल जीरो में सिक्स फिफ्टी ए पी यू दिया गया है एंड यहाँ पे एट जीरो टू जीरो में फाइव सेवेंटी ए पी यू दिया गया है। अब बात करते हैं इसके कनेक्टिविटी की। दोनों प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करते हैं। फोर जी में आपको मिलेगा L T K twenty one, Bluetooth five point three and five point two की टेक्नोलॉजी मिलेगी। वाईफाई सिक्स का सपोर्ट दोनों ही प्रोसेसर के साथ आता है। अब बताते हैं बेंचमार्क स्कोर्स। Geekbenchmark की बात करते हैं तो जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है सेवन टू डबल जीरो का एट फिफ्टी आएगा या फिर थोड़ा ऊपर नीचे कर सकता है। बाकी जो एट जीरो टू जीरो इसका स्कोर भी वही आता है एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन, मतलब परफॉर्मेंस आपको सेम ही देखने को मिलेगी दोनों में सिंगल कोर टास्क में। एंड मल्टी कोर की बात की तो जो डायमेंसिटी है वो स्कोर करेगा टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड स्कोर, मतलब सेवन टू डबल जीरो का स्कोर है two thousand three hundred and eight zero two zero का स्कोर है three thousand two hundred and ninety nine. ये जो स्कोर है यहाँ पे काफ़ी बेटर आता है एट जीरो टू जीरो का। एंड यहाँ पे बात करेंगे Antutu बेंचमार्क स्कोर्स की, तो जो डायमेंसिटी है six lakh thirteen thousand score करेगा and eight zero two zero five lakh fifteen thousand score करेगा। तो सारे कोर्स को अगर आप काउंट करके स्कोर निकालने की कोशिश करेंगे तो एट जीरो टू जीरो थोड़ा बेटर आता है मल्टी कोर टास्क में। अगर आपको मल्टी टास्किंग या फिर मल्टी कोर वाला कोई टास्क है तब बेटर आएगा, लेकिन अगर आप सिंगल कोर पे लोड दे रहे हैं तो थोड़ा स्कोर कम आता है। एंड अब बात की जाए यहाँ पे थ्री डी बेंचमार्क स्कोर्स की, Dimensity seven two double zero four thousand one hundred sixty eight score करेगा एंड काफ़ी बढ़िया नंबर है ये। एंड वहीं Dimensity eight zero two zero four thousand four hundred and sixty four score करेगा। दोनों का स्कोर सिमिलर सा ही है, फोर थाउजेंड प्लस स्कोर है, तो मतलब आपको गेमिंग ग्राफिक्स में दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर देखने को मिलेंगे। अब बताता हूँ कंक्लूजन कि कौन सा प्रोसेसर हुआ बेटर। हो सकता है स्टार्टिंग में कंफ्यूजन रहा हो आपको। तो कंक्लूजन में देखिए सीपीयू परफॉर्मेंस की बात करें तो Dimensity फिफ्टी सेवन स्कोर करेगा and eight zero two zero sixty score करेगा। थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस आपको निकाल के देगा एट जीरो टू जीरो। हाँ, इसमें L P D D R four X RAM मिलती है, इसकी वजह से परफॉर्मेंस तो कम होगी। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात की जो Dimensity seven two double zero है इसमें फिफ्टी फाइव स्कोर करेगा एंड एट जीरो टू जीरो ये फिफ्टी एट स्कोर करेगा। माली जी सेवेंटी सेवन का सपोर्ट है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको बेटर ग्राफिक्स देखने को मिलेगी एंड बेटर स्टेबिलिटी भी रहती है।
एंड अब बात करते हैं बैटरी लाइफ की। देखिए बैटरी लाइफ में तो सिक्स नैनोमीटर वाली टेक्नोलॉजी पीछे ही रहने वाली है फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी से। Four nanometer technology ninety three score करेगा, सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी 84 स्कोर करेगा। एंड अब बात करते हैं अपने पर्सनल स्कोर की, जो यहाँ पे सेवन टू डबल जीरो का मैं सिक्सटी थ्री स्कोर देता हूँ एंड एट जीरो टू जीरो का सिक्सटी वन स्कोर देता हूँ। क्यों? क्योंकि आपको सोच रहे होंगे परफॉर्मेंस इसमें बेटर आती है, लेकिन परफॉर्मेंस साथ साथ आपको ग्राफिक्स, बैटरी लाइफ ये सब भी देखना पड़ेगा एंड कनेक्टिविटी भी। तो आपको जो बेटर चीज़ें देखने को मिली हैं वो सेवन टू डबल जीरो में है। आपको परफॉर्मेंस भी अच्छी खासी देखने को मिलेगी, ग्राफिक्स भी बढ़िया है, L P D D R five का रैम सपोर्ट मिल जाता है, फोर के थर्टी एफ की रिकॉर्डिंग अनलॉक है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री मिलेगा, कनेक्टिविटी ऑलमोस्ट सेम ही है। एंड आपका जो स्कोर देखने को मिलेगा वो भी सिमिलर सा है मल्टी कोर को छोड़ के। एंड बाकी ये प्रोसेसर आपको थोड़ा लेटेस्ट भी देखने को मिलेगा। आप दोनों ही प्रोसेसर के साथ जा सकते हैं, नो डाउट बढ़िया प्रोसेसर दोनों ही है, बट थोड़ा सा जो आपको प्लस पॉइंट देखने को मिलेगा वो सेवन टू डबल जीरो में है। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर को में से कोई प्रोसेसर बाई करने वाले हैं तो बताइएगा ज़रूर, कमेंट जरूर कीजिएगा मतलब, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो जाए। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.